हेलो फ्रेंड्स, तो आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल kavinder bhaiya में। ठीक है, तो आज हम पढ़ेंगे class10 का हिंदी, जिसका जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, उनका जीवन परिचय। तो इसमें दिया है दोस्तों, इसमें तीन प्रकार से प्रश्न ये पूछ सकता है। तो देखिए ये पहला कैसे पूछेगा, पूछेगा आचार्य रामचंद्र शुक्ल का संक्षिप्त जीवन परिचय देते हुए उनकी रचनाओं पर प्रकाश डालिए। ये तो पहला पूछेगा ऐसे, ये पहला ऐसे पूछेगा, अथवा दूसरा पूछेगा, ये देखिए ये दूसरा कैसे पूछेगा, दूसरा ये पूछेगा अथवा में दिया है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल के व्यक्तित्व और कृतित्व पर प्रकाश डालिए। देखिए इसका भी वही मतलब होगा, लेकिन ये कैसे कैसे पूछता है मैं वो बता रही हूँ आपको। ठीक है, अथवा फिर से दिया है कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय दीजिए, ठीक है, तथा उनकी एक रचना का नाम लिखिए। ये देखिए ये तीनों का मतलब वही होता है, लेकिन देखिए दोस्तों ये तो बोर्ड का मतलब पेपर भी हो सकता है, तो ये देखिए तीन प्रकार से ऐसे पूछ सकता है। तो चलिए अब हम लोग आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय पढ़ते हैं। ठीक है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय पढ़ते हैं। तो है हम लोगों का हिंदी के प्रतिभा संपन्न मूर्धन्य समीक्षक एवं, एवं युग प्रवर्तक साहित्यकार आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जन्म सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले के अगोना नामक ग्राम में एक स, एक संभ्रांत परिवार में हुआ था। ठीक है, इनका जन्म कब हुआ था? तो सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ था। तो इनके पिता चंद्रबली शुक्ल मिर्जापुर के कानो कानूनगर थे। ठीक है, इनके पिता जो थे वो मिर्जापुर के कानूनगर थे। इनकी माता अत्यंत विदुषी और धार्मिक थी। इनकी इनकी प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा अपने पिता के पास इनकी प्रारंभिक शिक्षा दीक्षा अपने पिता के साथ जिले की राठ तहसील में हुई और इन्होंने मिशन स्कूल से दसवीं की परीक्षा उत्तीर्ण की। ठीक है, इन्होंने मिशन किस स्कूल से दसवीं की परीक्षा, ये पूछ सकता है कि इन्होंने किस स्कूल से दसवीं की परीक्षा पास की है। उत्तीर्ण मतलब होता है कि पास की है। तो फिर चलिए आगे देखते हैं इनका जीवन परिचय कि गणित में कमजोर होने के कारण ये आगे नहीं पढ़ सके और ये गणित में कमजोर थे इसीलिए ये आगे नहीं पढ़ सके। ठीक है, इन्होंने एफ ए इंटरमीडिएट की, की शिक्षा इलाहाबाद से ली थी। इन्होंने एम एफ ए जो है इसका शिक्षा इलाहाबाद से लिया था इन्होंने, ठीक है। किंतु परीक्षा से पूर्व ही विद्यालय छूट गया और परीक्षा से पहले इनका विद्यालय छूट गया। तो चलिए इनका आगे देखते हैं क्या क्या होता है घटना इनके जीवन में। इसके पश्चात इन्होंने मिर्जापुर के न्यायालय में नौकरी आरंभ कर दी। यह नौकरी इन, इनके स्वभाव के अनुकूल थी, अतः ये मिर्जापुर के मिशन स्कूल में चित्रकला के अध्यापक हो गए। अध्यापक सॉरी अध्यापन का कार्य करते हुए इन्होंने अनेक कहानी, कविता, निबंध, नाटक आदि की रचना की, ठीक है। तो चलिए और इनका आगे देखते हैं। इनकी विद्वत्ति से प्रभावित होकर इन्हें हिंदी शब्द सागर के संपादन कार्य में सहयोग के लिए श्याम सुंदर दास जी द्वारा काशी नगरी प्र, प्रचारिणी सभा में ससंपन्न बुलाया गया, ठीक है। इन्होंने ससंपन्न बुलाया गया। तो चलिए इनका आगे देखते हैं। इन्होंने उन्नीस उन्नीस वर्ष तक काशी में प्रचारिणी पत्रिका का संपादन भी किया। कुछ समय पश्चात इस इनकी नियुक्ति काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग के प्रधा प्राध्यापक के रूप में हो गई, ठीक है। और श्याम सुंदर दास जी के अवकाश प्राप्त करने के बाद अवकाश प्राप्त करने के बाद हिंदी विभाग के अध्यक्ष भी हो गए। स्वाभिमानी और गंभीर प्रकृति के का हिंदी का यह दिग्गज साहित्यकार सन 1941 ईस्वी में स्वर्गवासी हो गए, मतलब कि स्वर्गवासी हो गए। इनका मतलब कि मृत्यु 1941 ईस्वी में हो गया। तो चलिए इनका कुछ रचनाएं, निबंध, आलोचना सब दिया है, ये सब देख लेते हैं, ठीक है। तो इनका इनकी रचना देखते हैं। शुक्ल जी एक प्रसिद्ध निबंधकार, निष्पक्ष आलोचक, श्रेष्ठ इतिहासकार और सफल संपादक थे, ठीक है। इनकी रचनाओं का विवरण निम्नवत है। तो चलिए इनका निबंध देखते हैं। इनका निबंध पहला है, पहला निबंध देखते हैं। इनके निबंधों का संग्रह चिंतामणि यानी कि दो भागों में है तथा विचारवीथी नाम से प्रकाशित हुआ। ठीक है, प्रकाशित हुआ। तो चलिए आगे देखते हैं इनका आलोचना। ठीक है, इनका आलोचना देखते हैं। शुक्ल जी आलोचना के सम्राट हैं। इस क्षेत्र में इनकी तीन ग्रंथि प्रकाशित हुए हैं। ठीक है, इन इस क्षेत्र में इनके तीन ग्रंथि तीन ग्रंथि प्रकाशित हुए हैं। देखिए क नंबर में दिया है कि रस मीमांसा, मतलब कि इसमें सैद्धांतिक आलोचना संबंधी निबंध है इसमें। और ख नंबर है त्रिवेणी, इस ग्रंथ में सूर, तुलसी और जयासी पर आलोचनाएं लिखी गई हैं तथा सूरदास। और ग नंबर हम लोगों का सूरदास। अब इनका तीसरा है ये देखिए इतिहास। इतिहास में देखिए युगीन प्रवृत्ति के आधार पर लिखा गया इनका हिंदी साहित्य का इतिहास हिंदी के लिखे गए सर्वश्रेष्ठ इतिहासों में एक है। ठीक है, सर्वश्रेष्ठ इतिहासों में एक है। चलिए चार नंबर देखते हैं संपादन। ठीक है, संपादन इन्होंने जैसी ग्रंथावली, तुलसी तुलसी ग्रंथावली, भ्रमृत गीत सार, हिंदी शब्द सागर, हिंदी शब्द सागर, काशी नागरी प्रचार पत्रिका और आनंद कादम्बिनी का कुशल संपादन किया। ठीक है, तो चलिए आगे इनका देखते हैं। आगे दिया है इनका कि साहित्य में स्थान। आगे क्या दिया है तो हम लोगों का साहित्य में स्थान। हिंदी निबंध को नया आयाम देकर उसे ठोस धरातल पर प्रतिष्ठित करने वाले शुक्ल जी हिंदी साहित्य के धुरंधर आलोचक, श्रेष्ठ निबंधकार, निष्पक्ष इतिहासकार, महान शैलीकार एवं युग प्रवर्तक साहित्यकार थे। ठीक है, चलिए तो इनका आगे देखते हैं। ये हृदय से कवि, मस्तिष्क से आलोचक और जीवन से अध्यापक थे। ये हिंदी से कवि, मस्तिष्क यानी कि दिमाग से आलोचक और जीवन से अध्यापक थे। हिंदी साहित्य में इनका मूर्धन्य स्थान है। ठीक है, मूर्धन्य स्थान है। इनकी विलक्षण प्रतिभा के कारण ही इनकी।
समकालीन हिंदी गद्य के काल को शुक्ल युग के नाम से संबोधित किया जाता है, संबोधित किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ से हम लोगों का आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जीवन परिचय खत्म हो गया है। तो धन्यवाद हमारे वीडियो पर बने रहने के लिए। तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।